Hello friends, welcome to my YouTube channel Stiphan Academy में आपका स्वागत है। और दोस्तों, आज का मैं वीडियो लेकर आया हूं Bsc Agriculture 5th semester वालों के लिए, जो कि उनका अगला एग्जाम होने वाला है disease of field and horticultural crops and their management का। तो इसके लिए मैं आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आया हूँ, जो कि आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण है एग्जाम के लिए, अगले एग्जाम के लिए। तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को पूरा देखिए और अंत में अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि वीडियो आप लोगों को कैसा लगा। अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करिए चैनल को, ठीक है। तो बिना किसी देरी के चलिए वीडियो शुरू करते हैं और इसमें बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की। इसमें मैंने रखे हुए हैं आप लोगों के लिए, मतलब जो लघुत्तरीय प्रश्न आते हैं आप लोगों के लिए 5 नंबर के, उनके लिए मैंने ये वीडियो बनाया हुआ है। और आपके जो अति लघुत्तरीय प्रश्न होते हैं, मतलब जो 10 नंबर वाले क्वेश्चंस होते हैं, उनके लिए भी आप लोगों के लिए वीडियो प्रोवाइड कराया जाएगा जल्द ही। वो वीडियो भी आप लोग जरूर अवश्य देखकर एग्जाम से पहले जरूर जाइएगा। चलिए बिना किसी देरी के ये वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं इसमें कौन कौन से क्वेश्चन रखे गए इंपॉर्टेंट। इसमें बात करते हैं, सबसे पहले बात आती है रोगजनक pathogen क्या है। तो pathogen जो होते हैं वो क्या होते हैं, इनके बारे में बात कर लेते हैं। तो इसमें मैंने आंसर में लिखा हुआ है कि रोगों के जन्म के कारण को रोगजनक कहा जाता है। रोगों का जो जन्म होता है, जिस कारण से वो जो कारक होता है, कारण होता है, उसे ही रोगजनक कहा जाता है। मतलब रोग को जन्म देने वाला जो कारण होता है उसे ही रोगजनक कहते हैं साधारण भाषा में। इसमें बात करते हैं कि रोगजनक वे होते हैं जिनके कारण कई तरह की बीमारियों का जन्म होता है। इनमें जीवाणु, विषाणु व कवक परजीवी आदि आते हैं। तो ये क्या कहलाते हैं, रोगजनक कहलाते हैं। तो ठीक है, तो ये रोगजनक की परिभाषा थी। अब इसमें आप मतलब ये मैंने परिभाषा दी थी, आप इसे थोड़ा बहुत और डिस्क्राइब करके भी 5 नंबर में लिख सकते हैं आराम से। इसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया गया है कि प्रतिजैविक antibiotic क्या होते हैं। तो antibiotic के बारे में देख लेते हैं। इसमें लिखा है कि एक सूक्ष्मजीवी द्वारा उत्पन्न वह रसायन जो अन्य दूसरे सूक्ष्म जीवों को मारने व उनकी वृद्धि व विकास को रोकने में सक्षम होते हैं, तो इन्हें क्या कहते हैं, इन्हें प्रतिजैविक कहा जाता है, मतलब antibiotics कहते हैं। एक सूक्ष्म जीव द्वारा उत्पन्न वह रसायन जो अन्य दूसरे सूक्ष्म जीवों को मारने व उनकी वृद्धि व विकास को रोकने में सक्षम होते हैं, इन्हें क्या कहते हैं, antibiotic कहते हैं। इनके कुछ antibiotic के जो एग्जाम्पल दिए गए वो antibiotic कौन कौन सी होती हैं, स्ट्रेप्टोमाइसिन, फाइटोमाइसिन एंड टेरामाइसिन आदि। ये क्या होती हैं, आपकी antibiotics होती हैं। अगले बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया है कि रोगजनकों का जैविक नियंत्रण कैसे करते हैं। तो जो रोगजनक होते हैं, pathogen होते हैं, इनका जो जैविक नियंत्रण होता है वो कैसे करते हैं। इसमें बात करते हैं कि खेतों में लगातार रसायनों के प्रयोग से ज़मीन जहरीली हो चुकी है तथा पर्यावरण के साथ साथ मानव जीवन पर भी इसका बुरा असर पड़ रहा है। रोगजनक का जो रसायनों में प्रयोग होता है उससे क्या हो रहा है कि पर्यावरण के साथ साथ मानव स्वास्थ्य पर भी इसका बुरा प्रभाव पड़ रहा है। जहरीले व इसमें बात करते हैं जहरीले व महंगे कीटनाशकों व रोग नियंत्रकों के प्रयोग से बचना चाहिए तथा किसानों को जीव कीटनाशक, जैविक कीटनाशकों व जैविक नियंत्रण को अपनाना चाहिए, जिससे कि आगे बात करते हैं, आगे इसमें दिया गया है कि जिससे कि जैविक कीटनाशक कीट व रोग को कम करने के साथ साथ खेतों की उर्वरता भी बढ़ाते हैं तथा जैविक नियंत्रण से रोगों व कीटों से होने वाली हानि को भी कम किया जा सकता है। अब हानि को भी कम करते हैं और जैविक नियंत्रण भी करना चाहिए, जिससे कि क्या होगा, आपको फसल मतलब स्वस्थ फसल प्राप्त हो सकती है। और इसमें जैविक नियंत्रण किन किन प्रकारों से कर सकते हैं, जैसे नीम की पत्तियों का प्रयोग कर सकते हैं, नीम की तेल का प्रयोग छिड़काव करके कीटों को मार सकते हैं तथा नीम की खली का गोल आदि बनाकर फसलों पर छिड़काव करके कीटनाशकों का उपचार कर सकते हैं। और भी कई तरीके हैं जिनको मैं आगे अन्य वीडियो में बताऊंगा आप लोगों के लिए, और इसमें ही इतना ही बताऊंगा। और आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन के बारे में बात कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन मैंने बनाया हुआ है कि पादप रोग सिद्धांत, जो पादप रोग सिद्धांत होते हैं, पादप रोग सिद्धांत, पादप रोग सिद्धांत क्या होते हैं, इनका वर्णन कीजिए। तो पादप रोग सिद्धांत करने के पादप रोग प्रबंध करने के सिद्धांतों के रूप में विभाजित किया जाता है। तो पादप रोग प्रबंधन के जो सिद्धांत हैं वो दो रोग मुख्य रूप से दो हैं। कौन कौन से हैं? एक पहला होता है रोग निरोधन, नंबर दो पर आता है असंक्रम्यकरण, असंक्रमकरण होता है। इसमें बात करते हैं, इसके बाद पहला आता है कि रोग निरोधन जो होते हैं ये किस प्रकार से होते हैं, इनके द्वारा किस प्रकार से पादप रोगों का प्रबंधन कर सकते हैं। तो इसके द्वारा इसमें बताया गया कि इससे, इसके अंतर्गत वे विधियां आती हैं जो परपोषी पौधों के रोगजनक के आक्रमण व संक्रमण में सहायता करती हैं तथा पौधों के विकास में पुनः सहायक होती हैं। इन्हें क्या कहा जाता है? तो इन्हें रोगजनक के आक्रमण व संक्रमण में सहायता करती हैं, इन्हें पौधों के विकास व पुनः सहायक होती हैं। इसमें जो तीन विधियां होती है वो कौन कौन सी होती है? फर्स्ट होती है आपकी एक्सक्लूजन मतलब बहिष्करण, नंबर दो पर आता है उन्मूलन मतलब इरेडिकेशन, नंबर तीन पर आता है प्रत्यक्ष संरक्षण मतलब डायरेक्ट प्रोटेक्शन होता है। इसके बाद करते हैं दूसरी, दूसरा जो आपका जो पादप रोग प्रबंधन का जो कारक है वो कौन सा है? पादप रोग प्रबंधन करने का जो सिद्धांत है वो है असंक्रमक, असंक्रमकरण। तो इसमें क्या है कि इसका तात्पर्य है कि रोगों के विरुद्ध रोग रोधता उत्पन्न करना जिससे रोग प्रतिरोधिता बनी रहे, मतलब रोगों को प्रतिरोध करने की क्षमता इसमें बनी रहे। तो इसमें क्या है, इसके अंतर्गत जो है आप लोगों की छह सिद्धांत बताए गए हैं। इसमें निम्नलिखित छह सिद्धांत है। नंबर एक, रोग का वर्जन, रोगजनक का वर्जन करना। नंबर दो पर निवेश द्रव्य का बहिष्करण। इसमें क्या आता है, जैसे बीज उपचार तथा अन्य भौतिक विधियों से क्या होता है, निवेश द्रव्य जो पहुंच जाते हैं जो उनको रोकना। नंबर तीन पर बात करते हैं रोगजनक का उन्मूलन मतलब बीज रक्षण करना और क्वारंटाइन सीड, सीड क्वारंटाइन जो होता है वो भी इसी के अंतर्गत आता है। नंबर चार पर बात करेंगे कि रक्षक उपाय। रक्षक के उपाय क्या होते हैं, जैसे कि रासायनिक छिड़काव, रासायनिक रसायनों का छिड़काव करना चाहिए। नंबर पाँच पर बात करेंगे तो परपोषी में रोधिता का विकास करना। तो परपोषी में रोधिता का विकास करना मतलब जो परपोषी पौधे होते हैं उनमें क्या होता है, जीव रोधता के प्रति ऐसी मतलब चिकित्सा प्रणाली को अपनाना जिससे कि वो रोग रोधित हो जाए। नंबर छः पर बात करेंगे रोग रोधी की चिकित्सा। रोग रोधी जो पौधा होता है उसकी क्या करनी चाहिए, उसको ट्रीटमेंट देना चाहिए, उसकी मतलब अलग से प्राइवेट सुरक्षा उसकी करनी चाहिए। तो दोस्तों इस वीडियो मैंने इतना ही रखा हुआ है। अगले आप लोगों के लिए एक और मतलब और भी वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आएंगे, जो कि आप लोगों के मतलब जो रोग से संबंधित जो हैं इसमें Plant Pathology में, तो उससे हम रिलेटेड आप लोगों के लिए वीडियो जल्दी उपलब्ध कराएंगे और आपको exam से पहले उसे देखकर जरूर जाना है। तो वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताएं कैसा लगा। चलिए मिलते हैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।